हेलो दोस्तों, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 10 का जो पेपर है हिंदी का अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। तो सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं, एक भी प्रश्न को छोड़ना नहीं है और सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बताए जाएंगे, तो टेंशन ना लें, बस आप याद करते जाएं। आपका काम है याद करना और हमारा काम है आपको बताना। तो पहला क्वेश्चन देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। तो आइए बढ़ते हैं आगे। पहला क्वेश्चन है आपका, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी पद्य साहित्य को विभाजित किया है। आपको बताना है कितने कालों में विभाजित किया है। तो जो इन्होंने विभाजित किया है वह किया है चार कालों के अंदर। ऑप्शन नंबर दो आपका सही उत्तर रहेगा। सेकंड है, परसू का अर्थ होता है, तो परसू का अर्थ होता है फरसा। तो आप सभी जानते हो कि फरसा क्या एक औजार है जिसको हम काम में लेते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, विभानुभाव व्यभिचारी संयोग दृश्य निष्पत्ति यह परिभाषा है, तो यह है भरत मुनि की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, अंतिम बार हवलदार साहब ने नेताजी की मूर्ति पर कौन सा चश्मा लगा देखा था? तो उन्होंने कौन सा चश्मा लगा देखा था? सरकंडे का चश्मा, ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट है, जिन मूल शब्दों से मिलकर समास बना है उनमें से पहले पद को क्या कहते हैं? पहले पद को हम कहते हैं पूर्व पद और बाद वाले पद को कहते हैं उत्तर पद। नेक्स्ट है छः नंबर क्वेश्चन, माता का आंचल पाठ के आधार पर मकई के खेत में झुंड चर रहा था। तो मकई के खेत में किसका झुंड चर रहा था? यह झुंड था चिड़ियों का, ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, इसके भी आंसर हमने लगा रखे हैं जैसा कि आप देख सकते हैं। पहला है, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना अवधी भाषा में की थी। दूसरा है, आश्रय की बाह्य शारीरिक चेष्टाओं को अनुभाव कहते हैं। थर्ड है, विस्तृत कलेवर वाले काव्य को कहते हैं हम महाकाव्य। फोर है, दिल्ली चलो का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। फाइव नंबर है, खाली जगह वाक्य से किया किसी क्रिया के करने या होने की सामान्य सूचना मिलती है, आपको बताना है कौन से वाक्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, भोलानाथ और उसके साथी अमोले को घिसकर क्या बनाते थे? तो वो बनाते थे सहनाई। ये थे सेकंड क्वेश्चन के आंसर। थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों के समक्ष सत्य असत्य लिखिए। पहला है, सूरदास के पद में तेल की गागरी श्री कृष्ण को कहा गया है। सेकंड है, संचारी भावों की संख्या पैंतीस मानी गई है। थर्ड है, बाल गोविंद भगत मंझले कद के गोरे चट्टे व्यक्ति थे। आप सभी को बताना है कथन सत्य है या असत्य। फोर है, लेखक ने मैया के आंचल को प्रेम और शांति के चंदोवे की छाया कहा है। पांच नंबर है, वाक्य के चार प्रकार हैं।
वाच्य के चार प्रकार हैं। सिक्स नंबर है, लेखक शिव पूजन सहाय के पिता आटे की गोलियां मछली को खिलाते थे। क्वेश्चन नंबर चार है, सही जोड़े का मिलान करना है आपको। आपको दे रखे हैं भृंगकुल के ध्वज, दोहा, कहानी के तत्व, निस्तब्धता, गले का हार और महतारी। नेक्स्ट आपको पूछा है प्रश्न जिसमें आपको एक वाक्य के अंदर उत्तर देना है, एक वाक्य एक शब्द। पहला है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद किस घटना के कारण हुआ था? आप सभी को पता है किस घटना के कारण हुआ था। राम जी ने शिव जी का धनुष तोड़ा था, तो इसके कारण यह संवाद हुआ था। दूसरा है, उद्दीपन किसे कहते हैं? थर्ड है, बालगोबिन भगत की प्रभावतियाँ किस माह से शुरू होकर किस माह तक चलती थी? चार नंबर है, दो स्वरों के आपस में मिलने पर कौन सी संधि होगी? फाइव नंबर है, आम के आम और गुठलियों के दाम लोकोक्ति का अर्थ बताइए। सिक्स नंबर है, हिंदी का स्मरण शिल्प में लिखा गया पहला उपन्यास कौन सा माना जाता है? क्वेश्चन नंबर छः है, रीति काल की कोई दो विशेषताएं या प्रवृत्तियां लिखिए अथवा नई कविता के कोई दो कवि एवं उनकी एक एक रचना का नाम लिखिए। प्रश्न संख्या सात है, सूरदास अथवा तुलसीदास की काव्यगत विशेषताएं निम्न बिंदुओं के आधार पर दीजिए। आपके बिंदु हैं दो रचनाएं और दूसरा है भावपक्ष कला पक्ष। क्वेश्चन नंबर आठ है, कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम को गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया है? अथवा राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ के आधार पर राम के स्वभाव की कोई दो विशेषताएं लिखिए। प्रश्न संख्या नौ है, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात की है? अथवा लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बताई हैं, कोई दो विशेषताएं लिखिए। प्रश्न संख्या दस है, प्रबंध काव्य किसे कहते हैं? प्रबंध काव्य के भेद के नाम लिखिए अथवा हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। प्रश्न संख्या ग्यारह है, महाकाव्य और खंड काव्य में कोई दो अंतर लिखिए अथवा चौपाई छंद के लक्षण उदाहरण सहित लिखिए। प्रश्न संख्या बारह है, रिपोर्ताज किसे कहते हैं? किसी एक रिपोर्ताज का नाम उसके लेखक सहित लिखिए अथवा जीवनी और आत्मकथा में कोई दो अंतर लिखिए। प्रश्न संख्या तेरह है, स्वयं प्रकाश अथवा राम वृक्ष बेनीपुरी की साहित्यिक विशेषताएं निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चौदह नंबर क्वेश्चन, मुर्गी पर लगा सरकंडे का चश्मा क्या उम्मीद जगाता है? अथवा बाल गोविंद भगत की दिनचर्या लोगों के अचरज का कारण क्यों थी?
पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कैप्टन बार बार मूर्ति पर चश्मा क्यों लगा देता था? अथवा बालगोबिन भगत के मधुर गायन की विशेषताएं लिखिए। प्रश्न संख्या सोलह है, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। पहला है जो बात लोगों से सुनी गई हो, और दूसरा है कम खर्च करने वाला। अथवा आपको मुहावरे का अर्थ बताते हुए वाक्य में प्रयोग करना है। पहला है आग में घी डालना और दूसरा है चार चांद लगना। प्रश्न संख्या सत्रह है, भोलानाथ अपने साथियों को देखकर सिसकना क्यों भूल जाता है, लिखिए। अथवा बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं, लिखिए। प्रश्न संख्या अठारह है, निम्नलिखित काव्यांश का संदर्भ प्रसंग सहित भावार्थ लिखिए। दोनों हैं, दोनों में से कोई एक करना है आपको। प्रश्न संख्या बीस में आपको गद्यांश दे रखा है जिसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। चाहे तो आप इसका कर सक, कर सकते हैं हवलदार साहब का, या फिर आप दूसरा दे रखा है उसका कर सकते हैं। प्रश्न संख्या बीस है, धूम्रपान को रोकने के लिए उसकी हानियाँ बताते हुए एक विज्ञापन पच्चीस से पचास शब्दों में तैयार कीजिए अथवा परोपकार का महत्व विषय पर एक अनुच्छेद लिखिए। प्रश्न संख्या इक्कीस है, आपको अपठित काव्यांश या गद्यांश को पढ़कर और से पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ये आपको काव्यांश दे रखा है और नीचे आपको गद्यांश दे रखा है, दोनों में से जो आपको सूटेबल लगे वो करना है। प्रश्न संख्या बाईस है आपका, अपने जिले के जिलाधीश को ध्वनि विस्तारक यंत्रों पर प्रतिबंध लगाने हेतु आवेदन पत्र लिखिए अथवा समय के सदुपयोग और परिश्रम पर बल देते हुए अपने छोटे भाई को पत्र लिखिए। प्रश्न संख्या तेईस है, निम्न में से किसी एक विषय पर रूपरेखा सहित सार गर्भित निबंध लिखिए। आपके टॉपिक हैं विद्यार्थी जीवन में नैतिक मूल्यों का महत्व, दूसरा है प्रदूषण नियंत्रण कारण एवं निदान, थर्ड है आपका शिक्षा के क्षेत्र में इंटरनेट की उपयोगिता, फोर है पुस्तकालय का महत्व और पाँच है मेरी स्मरणीय यात्रा। तो ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों का लिंक है, तो दोनों को ज्वाइन करें। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.